Welcome to Mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। <clears throat> फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बिहार पुलिस फायरमैन के लिए 100 प्रश्नों का full practice set देखेंगे। ये practice set है जो बिल्कुल सिलेबस के अनुसार है फ्रेंड्स, जो नया सिलेबस है उसी के अनुसार है, तो पूरा practice set जरूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन समय से आपको मिलता रहे। दो दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था फ्रेंड्स, क्योंकि मेरा थोड़ा स्वास्थ्य था ठीक नहीं था, तबीयत ठीक नहीं थी फ्रेंड्स, इसलिए नहीं कर रहा था। अब आपको कंटिन्यू वीडियो प्रोवाइड कराता रहूँगा। ध्यान दीजिए फ्रेंड्स कि सौ प्रश्न है तो इसमें आपका मैथ का सोल्यूशन मैं अभी नहीं दे रहा हूँ दस से बारह क्वेश्चन का, बाकी आपका जीके, जीएस, हिंदी और अंग्रेजी सभी का सोल्यूशन दे रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। देखिए दस प्रश्न आपका मैथ का है। ग्यारह नंबर सवाल से देखिए, ये आपका हिंदी सेक्शन का क्वेश्चन है। तो ग्यारह नंबर सवाल ध्यान देते चलिएगा। ग्यारह नंबर सवाल है, बहुव्रीहि बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। तो बहुव्रीहि समास पहले भी मैं बहुत बार हिंदी का चैप्टर में बताया हूँ फ्रेंड्स। इसमें क्या होता है कि इसका जो इसमें दोनों पद में से कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, ठीक है। दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, बहुव्रीहि समास कहते हैं। तो इसको कॉमन सेंस से आप लोग पकड़ सकते हैं। देखिए चक्रधर है, त्रिफला है, यथासंभव है, धर्मवीर है। तो देखिए आपका ये जो हो जाएगा चक्रधर, चक्रधर अर्थात किसे कहते हैं, विष्णु का की ओर इंगित कर रहा है। लंबोदर कहें तो गणेश जी का हो रहा है, नीलकंठ कहें तो आपका शिव भगवान का हो रहा है, दशानन कहें फ्रेंड्स तो आपका रावण का हो रहा है। तो इसमें न तो पहला पद न दूसरा पद, कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करता है। तो याद रखिएगा बहुव्रीहि समास, इसका right answer option number A हो जाएगा, ठीक है। चलिए बारह नंबर सवाल को देखिए, अल्पाहारी शब्द के लिए उचित वाक्यांश छाटिए। अल्पाहारी जो कम खाना खाता है उसे क्या कहते हैं, अल्पाहारी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बारह का सी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। स्टूडेंट को अल्पाहारी करना चाहिए क्योंकि ज़्यादा खा करके पढ़ाई करेगा तो नींद आ जाएगी, ठीक है। चलिए अगला सवाल है तेरह नंबर सवाल, आटे दाल का भाव मालूम होना। ये देखिए मुहावरा है, तो देखिए कहता है, अक्सर सुने होंगे कि आटे दाल का भाव मालूम है मुझे, यानी कष्ट का अनुभव होना। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट answer होगा। चौदह नंबर सवाल, दिए गए विकल्प में से रिजु का विपरीत शब्द कौन सा होगा। रिजु का उल्टा शब्द आपको पूछा जा रहा है, क्या होगा। चौदह का correct answer option number B होगा, वक्र होगा, ठीक है। पंद्रह नंबर सवाल को देखें, यज्ञ हो चुका तो भी धधक रही थी ज्वाला, किनकी उक्ति है, ठीक है। यह किनकी उक्ति है, किसने कहा ये, तो पंद्रह का करेक्ट answer होगा जयशंकर प्रसाद, ठीक है, जिन्होंने कामायनी लिखा है, आंसू लिखा है, आंसू इन्हीं का लिखा हुआ है, उन्हीं का है यज्ञ हो चुका तो भी धधक रही थी ज्वाला। ऑप्शन नंबर सी पंद्रह का करेक्ट answer होगा। सोलह नंबर सवाल देखिए, अखियां हरि दर्शन की प्यासी, यह कहाँ से ली गई है। तो देखिए एक भ्रमर गीत है जो आपका किनका है, भ्रमर गीत आपका सूरदास का है, ठीक है। तो सूरदास का जो कृत है भ्रमर गीत, उसी से यह पंक्ति लिया गया है। यहाँ ऑप्शन नंबर सी हुआ। देखिए यहाँ जीत लिखा गया, गीत होना चाहिए, ठीक है, भ्रमर गीत।
याद रखिए अखिया हरि दर्शन की प्यासी यह कहाँ से ली गई है? तो भ्रमर गीत जो लिखा हुआ है आपका सूरदास के द्वारा उसी से लिया गया है। सत्रह नंबर सवाल को देखिए, यह जीवन क्या है? निर्झर है। यह इस वाक्य में प्रयुक्त अलंकार कौन सा है? तो यह जीवन है, निर्झर है, इसमें आपका रूपक अलंकार है। सत्रह का correct answer option number D हो जाएगा, ठीक है। अठारह का देखिए, बिल्ली शब्द का पुल्लिंग क्या होगा? ठीक है, तो बिल्ली तो सभी जानते हैं, इसका क्या होगा? तो देखिए जल्दीबाजी में फ्रेंड्स आप लोग बिल्ला नहीं कर दीजिएगा। बिल्ली का जो पुल्लिंग शब्द होता है बिलाव होता है, याद रखिएगा बिलाव, याद रखिएगा इसको, हो सकता है एग्जाम में पूछा जाए, इसमें कंफ्यूजन होता है। देखिए यहाँ पर बिल्ला दे दिया है, बिलाव दे दिया है, बिलाव दे दिया है, बिल्लो दे दिया है, तो बिलाव होता है इसका शुद्ध, ठीक है। तो बिल्ली है जो स्त्रीलिंग शब्द है, इसका पुल्लिंग क्या होगा? बिलाव होगा। उन्नीस नंबर सवाल को देखिए, सर्जिन शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? सर्जिन शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? उन्नीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, सर्जिन। सर्जिन मतलब नलिन हो गया, पंकज हो गया, कमल हो गया, ये सब इसी का पर्यायवाची शब्द है। तो देखिए ये सब तो पॉपुलर है फ्रेंड्स, पंकज, कमल, सरोज, ये सब पॉपुलर है, लेकिन नलिन मतलब क्या होता है? तो कमल होता है, और सर्जिन मतलब भी कमल होता है। तो याद रखिएगा सर्जिन का पर्यायवाची शब्द नलिन हुआ, नलिन का अर्थ क्या होता है फ्रेंड्स? पंकज कमल होता है। बीस नंबर शब्द देखिए बहुत इंपॉर्टेंट, दिमाग लगाइएगा, याचना शब्द का बहुवचन क्या होगा? याचना शब्द, तो देखिए आचना है जो ऑलरेडी क्या होता है बहुवचन के रूप में ही यूज होता है फ्रेंड्स। तो याद रखिए इसका right answer option number D हो जाएगा, ना कि आप लोग याचनाएं मार देंगे गलत हो जाएगा, याचनाओं भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। तो याचना शब्द का बहुवचन रूप यही होगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है। यानी बीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इक्कीस नंबर सवाल से देखिए यहाँ से आपका फ्रेंड्स आपका अंग्रेजी से है, ठीक है, तो अंग्रेजी से है तो यहाँ पर देख ले इक्कीस नंबर सवाल आपका है, select the correctly spelled word, ठीक है, इसमें करेक्टली स्पेल्ट कौन सा है? तो इसमें तीन है जो गलत लिखा हुआ फ्रेंड्स, जैसे कंसीसियस से गलत लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर आपका एस होना चाहिए, सी ओ एन एस होना, ये गलत है। कंप्लेसमेंट ये भी गलत है फ्रेंड्स आपका, कंप्लेट याद रखिएगा कंसिसियस मतलब सजग होता है, कंप्लेसमेंट मतलब क्या होता है? तो इसका होता है आपका आत्मसंतुष्ट होता है, कंप्लेसमेंट। तो यहाँ पर देखिए कंप्लेसमेंट में एस दिया है ना, वो नहीं होना चाहिए। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। कॉन्टेम्प्टिबल, कॉन्टेम्प्टिबल है जो आपका सही लिखा हुआ है। उसके बाद में देखिए आपका करिजेबल है जो ये भी गलत लिखा हुआ है, करिजेबल में डबल आर होना चाहिए, ठीक है, सुधारने योग्य होता है, करिजेबल मतलब सुधारने होती है, यहाँ डबल आर होना चाहिए, याद रखिए ये सही लिखा हुआ है। चलिए अगला सवाल है, translate the following sentence into Hindi. An ant was being carried along the current, ठीक है, करंट यानी एक चींटी नदी के धारा में बहती जा रही थी, ठीक है, बी बीइंग कैरिड अलोंग, इसका राइट आंसर ही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बाईस का। तेईस नंबर सवाल को देखिए, find the correct part of speech of the word chilli.
देखिए अब एक देखिए ये सेंटेंस दिया हुआ है, इसमें चिल्ली शब्द है वो पार्ट ऑफ स्पीच में किसके किसके अंतर्गत है, सभी को पता है पार्ट ऑफ स्पीच कर क्या आता है फ्रेंड्स, नाउन हो गया, एडजेक्टिव हो गया, ये सब आता है। तो इसमें हमको देखना है कि किसके अंतर्गत ये आपको आएगा, ठीक है। तो चिल्ली, तो the chilly days of autumn soon change to cold days. तो देखिए तेईस का करेक्ट आंसर है आपका चिल्ली है जो एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक है, आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये आपका विशेषण हो जाएगा, ठीक है। एडजेक्टिव चिल्ली है जो किसके अंतर्गत आएगा, तो नाउन एडवर्ब और कंजक्शन के अंतर्गत ना आएगा, किसके अंतर्गत आएगा चिल्ली, ये चिल्ली तो आपका एडजेक्टिव के अंतर्गत आएगा, ठीक है ना। इसी तरह से देखिए बांटिएगा तो डेज हो गया जो नाउन हो गया, ऑफ हो गया प्रीपोजिशन हो गया, अटम हो गया जो आपका नाउन हो गया, उसके बाद में सून कहिएगा तो ये देखिए सून जल्दी, ये आपका एडवर्ब हो गया, क्रिया विशेषण हो जाएगा। उसी तरह से कोल्ड करा है तो कोल्ड भी क्या है, ठंडा एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये सेंटेंस में आपको चिल्ली के बारे में पूछा था, चिल्ली तो चिल्ली क्या है, एडजेक्टिव। उसी तरह जिस तरह से कोल्ड के बारे में पूछता तो कोल्ड भी एडजेक्टिव होता। इस तरह से देखिए पूछा जा सकता है। अब कह रहा है कि which word is formed by adding ness as suffix, कह रहा है कि इसमें से कौन सा वर्ड है जो ये जो सफिक्स है प्रत्यय नेस को जोड़ कर करके बनाया गया है और वो सही है। तो सभी में जुटा हुआ है फ्रेंड्स, लेकिन इसमें जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चौबीस नंबर सवाल का नेस सफिक्स, ठीक है। जैसे आपका दिया है बाइटर, बाइटर मतलब कड़वा होता है, अति तीखा होता है, और बाइटर में नेस लगा दिया तो इसका होता है कड़वापन होता है, याद रखिएगा। तो बाइटर नेस मतलब क्या होता है, कड़वापन, यही शब्द आपका निस नेस सफिक्स से बना हुआ, ऑप्शन नंबर डी। पच्चीस नंबर सवाल कहा है identify the part of speech of the word childhood. तो सिंपल है फ्रेंड्स, चाइल्ड से चाइल्डहुड बना है तो क्या हो जाएगा, ये नाउन हो जाएगा ना, ऑप्शन नंबर डी। चाइल्डहुड यानी क्या होता है, बचपन। तो बचपन मतलब क्या हुआ, बचपन में आपका भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है, ये चाइल्डहुड है जो नाउन के अंतर्गत आएगा, कैसा नाउन, तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन के अंतर्गत आएगा। छब्बीस नंबर सवाल को देखिए, choose the antonym of the word plentiful, ठीक है, इसका एंटोनिम कर रहा है ना, यानी उल्टा शब्द कर रहा है, तो प्लेंटीफुल उल्टा इसका कर रहा है तो क्या होगा, गेस करें छब्बीस का, तो छब्बीस का प्लेंटीफुल मतलब होता है प्रचुर होता है, ठीक है, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, सैक्रेस स्कैरेस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। प्लेंटीफुल का जो अपोजिट मीनिंग होगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे सत्ताईस नंबर सवाल है, चूज द करेक्ट सिनोनिम। अब समानार्थी शब्द पूछा जा रहा है तो आपको एंटोनिम सेंटोनिम जरूर पूछा जाएगा। बिहार पुलिस फायरमैन में फ्रेंड्स दो प्रश्न आपको जरूर रहेगा, दो से तीन प्रश्न, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। तो बीजी का रहा है, तो बीजी का करा सिनोनिम यानी समानार्थी शब्द, तो बीजी मतलब क्या होता है, व्यस्त होता है, तो इसका क्या हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा, एक्टिव मतलब भी सक्रिय है, व्यस्त है, यानी सत्ताईस का correct answer option number A हो जाएगा। अब अट्ठाईस नंबर सवाल को देखिए friends, he has a fantastic of coins and stamps, यहाँ क्या हो जाएगा, कलेक्शन हो जाएगा। He has fantastic collection of coins and stamps. अट्ठाईस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सुटेबल हो रहा है फ्रेंड्स, यानी कि क्वाइंस ऑफ, यहाँ पर कलेक्शन ऑफ क्वाइंस हो जाएगा, यानी सिक्कों का संग्रह हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी सुटेबल हो रहा है।
उनतीस नंबर का रहा है कि I expressed my deep at his mother's death, यानी कि यहाँ पर क्या होगा तो डीप सौरो हो जाएगा, ठीक है। डीप सौरो मतलब क्या होता है, तो डीप सौरो मतलब होता है कि दुख व्यक्त करना होता है। तो कह रहा है कि उनकी माता की जो निधन हो गया उस पर मेरा मतलब बहुत दुख व्यक्त किया, यानी बहुत दुख हमें खेद है। इस तरह से हो जाएगा डीप सौरो यहाँ पर होगा, यानी option number B correct answer होगा। तीस नंबर सवाल को देखिए कि choose the correct meaningful of the idiom, ठीक है, ये आइडम का मीनिंगफुल क्या होगा, to make clean breast of, इसका मतलब क्या होता है तीस नंबर का, इसका मतलब होता है कि अपराध स्वीकार करना, ठीक है, अपराध है जो स्वीकार करना, तो इसका करेक्ट answer सी हो जाएगा, टू कन्फेस विदाउट रिजर्व। इसका जो राइट answer होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब सवाल नंबर इकतीस से देखते थे, आपका ये मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, दो चार यहाँ पर भी दिया है फ्रेंड्स, इसको छोड़ दिए। आगे देखते हैं जीके जीएस से, यहाँ से देखते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इकतालीस नंबर सवाल से एक देखें, इकतालीस नंबर सवाल आपका फ्रेंड्स, गैस नियतांक आर का मात्रक क्या होगा, तो गैस की रेफरेंस इसका क्या होगा राइट answer, तो इकतालीस का जो आपका करेक्ट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट answer है। गैस नियतांक आर का मात्रक क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट answer होगा। अब देखिए बयालीस नंबर सवाल कुछ फोटो देकर करके फ्रेंड्स आपका बताया हुआ है, फिगर देकर कर करके पढ़ देते हैं, सुनिएगा ध्यान से, अगर जो दिखाई नहीं पड़ा है तो। बीकर में रखे हुए जल, ठीक है, एक बीकर है उसमें रखे हुए जल में एक पिंड तैर रहा है, एक पिंड है जो आपका तैर रहा है। चित्र में प्रदर्शित पूरा समायोजन में पिंड गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से नीचे आ रहा है, ठीक है, जो पिंड है जो आपका आ रहा है नीचे आ रहा है, तो द्रवों के कारण पिंड पर ऊपर की ओर लगने वाला बल क्या होगा, तो देखिए द्रवों के कारण पिंड पर ऊपर की ओर लगने वाला बल का बल क्या होगा, तो शून्य होगा, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट answer हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। बयालीस का जो राइट answer है ऑप्शन नंबर ए होगा। तैंतालीस नंबर सवाल देखिए क्या कर रहा है, दो ठोस ए तथा बी पानी पर तैरते हैं, ठीक है, यदि देखा गया है कि तैरते समय ए का आधा आयतन पानी के अंदर रहता है तथा बी का दो बटा तीन भाग भाग, तो ए तथा बी के घनत्वों का अनुपात क्या होगा, तो तैंतालीस का देखिए न्यूमेरिकल टाइप का, इसका राइट answer हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, कितना तीन अनुपात चार होगा। चलिए अगला सवाल ये देखिए सोल्व करिए तो लंबा जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ये न्यूमेरिकल है, इसका answer मैं बता दिया हूँ। चौवालीस नंबर सवाल है कि पृथ्वी का ऊपरी वायुमंडल प्रति सेकेंड सूर्य से कितना केजी जूल ऊर्जा ग्रहण करता है। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल याद रखिएगा। चौवालीस का जो करेक्ट answer होगा ऑप्शन नंबर डी 1.36, ठीक है, वन पॉइंट तीन छः के जी ऊर्जा जूल ग्रहण करता है, ठीक है। पृथ्वी का जो ऊपरी वायुमंडल पृथ्वी के ऊपरी वायुमंडल प्रति सेकेंड सूर्य से 1.36 के जे ऊर्जा ग्रहण करता है। ऑप्शन नंबर डी चौवालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर सवाल देखिए क्या है फ्रेंड्स कि विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर विभव वोल्ट भी है, उस बिंदु पर स्थित क्यू कूलाम आवेश की स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? तो 45 नंबर सवाल का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कूलाम गुना वोल्ट जूल हो जाएगा, ठीक है, 45 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन। हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर 46 देखिए, सवाल नंबर 46 आपका है 125 वाट का पंखा 5 यूनिट बिजली में चलेगा, यानी कितना घंटा चलेगा। सिंपल है फ्रेंड्स, देखिए आप लोग को फार्मूला भी पता होगा। एक फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, पी यानी पावर, ठीक है, शक्ति बराबर क्या होता है, डब्लू बटा टी होता है, ये फार्मूला होता है। तो इससे ही निकाला, समय निकालना है तो टी बराबर क्या होगा, टी बराबर हो जाएगा क्या आपका डब्लू बटा पी हो जाएगा, ठीक है। टी यानी कि आपको समय पूछ रहा है तो टी बराबर क्या हो जाएगा, डब्लू बटा पी हो जाएगा। तो वर्क है तो वर्क बराबर, वर्क कितना है फ्रेंड्स इसका, तो वर्क इसका आप निकाल सकते हैं कि टोटल कितना कर रहा है, पाँच यूनिट कर रहा है, ठीक है। तो पाँच यूनिट कर रहा है तो यहाँ पर यूनिट में आपका पाँच यूनिट है तो पाँच यूनिट में आपका एक हज़ार से गुना कर दीजिएगा, ठीक है, एक हज़ार से गुना कर दीजिएगा तो क्या आ जाएगा, इसको वाट में आ जाएगा, ठीक है। तो आपका पाँच यूनिट है तो एक हज़ार से गुना करें कितना हो गया, पाँच हज़ार वाट आ गया, ठीक है। अब पाँच हज़ार जब वाट निकल गया फ्रेंड्स तो हमको समय निकालना है तो क्या हो जाएगा, पाँच हज़ार वाट अब बटा क्या हो जाएगा आपका शक्ति पावर, तो पावर कितना आपका है एक सौ पच्चीस वाट का, ठीक है। तो इससे घंटा समय निकल जाएगा ना, इसको काट दिए पच पचे पच्चीस पच्चीस कितना हो जाएगा आपका, पाँच इकाई पाँच हो गया फ्रेंड्स, यहाँ पर हो गया, नहीं तो इसी तरह से पाँच इकाई हो गया। अब पाँच दूना दस इतना इतना आ गया। अब इसको काटिए तो कितना हो जाएगा, पच्चीस चक्का सौ यानी चालीस, चालीस घंटा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए फ्रेंड्स इसको याद रखिएगा, ये की यूनिट को ही, ठीक है, वन यूनिट को ही क्या कहा जाता है, किलोवाट घंटा कहा जाता है, ठीक है। इतना बराबर कितना, एक हज़ार वाट होता है। अब इसको यहाँ पर देखिए, इस यही क्वेश्चन को अलग तरह से ही पूछा जाता है कि 125 वाट का पंखा है, ठीक है, यानी कि आपको यहाँ पर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, पावर दिया हुआ है। अब पाँच यूनिट का रहा है तो पाँच यूनिट को हम लोग बदल देंगे क्या वाट में, तो एक हज़ार से हम गुना कर देंगे तो ये आपके आपका वाट में आ गया, ठीक है। तो ये एक सौ पच्चीस खपत हो रहा है तो कितना घंटा चलेगा, तो एक सौ पच्चीस से यहाँ पर भागा दे देंगे फ्रेंड्स, ठीक है, तो आपका राइट आंसर आ जाएगा ना चालीस घंटा। और फार्मूला से भी इसको बना सकते हैं, पी याद रखिएगा, पी बराबर क्या होता है फ्रेंड्स आपको, तो डब्लू बटा क्या होता है, टी होता है। चलिए अगला सवाल है, <clears throat> किसी ठोस में द्रव का स्पर्श कोण निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है, गेस करते चलिएगा। सैंतालीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, किसी ठोस में द्रव का स्पर्श कोण है जो ठोस एवं द्रव दोनों पर निर्भर करता है। सैंतालीस का correct answer option number C होगा, किसी ठोस में द्रव का जो स्पर्श कोण होता है वो ठोस एवं द्रव दोनों पर निर्भर करता है। सैंतालीस का सी हो गया। अड़तालीस नंबर सवाल को देखिए, अड़तालीस नंबर सवाल है, निम्न में से कौन सा केवल द्रव से संबंधित है तथा गैस से नहीं है। चलिए इसका जवाब तो दे सकते हैं कॉमन सेंस में।
दाब, आयतन, घनत्व, पृष्ठ तनाव। तो देखिए केवल द्रव से कर रहा है तो सरफेस टेंशन किसका आपका पृष्ठ तनाव से, ये ऑप्शन नंबर डी है ना, एक जो केवल आपका द्रव से संबंधित है, एक गैस से संबंधित नहीं है। अड़तालीस का right answer option number D हो जाएगा, पृष्ठ तनाव। जैसे बरसे के जो बूंद होते हैं गोलाकार होता है, पृष्ठ तनाव के कारण होता है, ये सब आप लोग पढ़े होंगे। उनचास नंबर सवाल देखिए आपका न्यूमेरिकल टाइप का फ्रेंड्स, इसका मैं आंसर बता देता हूँ, ठीक है। उनचास का जो आपका करा है, यदि माध्यम एक से माध्यम दो में जाने पर क्रांतिक कोण इतना हो तो tan इतना बराबर इतना हो तो इतना इतना का मान क्या होगा। तो उनचास नंबर सवाल का करेक्ट आंसर है आपका दे रहा है इसमें ऑप्शन नंबर बी। पचास नंबर सवाल देखिए, एक जूल बराबर क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, पहले ही बताया हूँ। एक जूल बराबर क्या होता है, एक न्यूटन गुने एक मीटर होता है, यही होता है ना। यानी पचास का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक जूल बराबर एक न्यूटन गुने एक मीटर, ठीक है, यानी न्यूटन गुने मीटर। चलिए तो सवाल नंबर पचास का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इक्यावन नंबर सवाल को देखिए कि किसी ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन उपस्थित है, ठीक है, यानी ऑर्बिटल में कोई भी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन उपस्थित है तो उनकी पहचान किससे होगी। इक्यावन नंबर सवाल का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी से होगा, ठीक है। एम एस चक्रण क्वांटम संख्या से पता चलेगा, ठीक है। तो इक्यावन का correct answer option number D हो गया। बावन नंबर, हाँ फिर तो सवाल नंबर बावन को देखिए, सवाल नंबर बावन कह रहा है कि आपका एल्युमिनियम है थ्री प्लस में दिखा रहा है, इसका अर्थ में इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी, तो एल्युमिनियम इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स। तो देखिए एल्युमिनियम में आपका जो इसका, इसका परमाणु संख्या कितना होता है, परमाणु क्रमांक कितना होता है, इसका तेरह होता है, ठीक है। अब देखिए तीन इलेक्ट्रॉन जब ये त्याग करता है तभी तो इस पर प्लस पॉजिटिव चार्ज तीन त्याग दे रहा है, तो दस में से तेरह में से तीन गया कितना, दस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए सवाल नंबर तिरपन को देखिए, याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये भी याद रखिएगा, जितना मतलब आपका परमाणु का प्रोटॉन की संख्या होता है, प्रोटॉन की संख्या बराबर ही क्या होता है फ्रेंड्स, परमाणु क्रमांक संख्या भी होता है, क्या इलेक्ट्रॉन की संख्या होता है, ये दोनों सेम रहता है, ठीक है। जितना आपका इसका क्रमांक संख्या होता है उतना ही इलेक्ट्रॉन संख्या होता है। तो इसमें से आप समझ सकते हैं कि इसका टोटल कितना है, तेरह है, तेरह में से तीन प्लस दिखा रहा है ना, तो तेरह में से तीन तो ये त्याग दिया है, इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है, तो टोटल कितना बचेगा, दस, ठीक है। इसलिए आप समझ जाइए ये इसका राइट आंसर होगा। अब तिरपन नंबर सवाल को देखिए, तिरपन नंबर सवाल है कि एक गेंद जिसका द्रव्यमान चालीस ग्राम है से संबद्ध तरंगदैर्घ्य क्या होगी यदि गेंद चार मीटर प्रति सेकेंड के वेग से गतिशील है। तिरपन नंबर सवाल का correct answer option number B होगा, ठीक है। Four point one into ten to the power दस के माइनस तैंतीस मीटर, thirty three metre and three three metre. चलिए अगला सवाल है आपका फ्रेंड्स, रेडियो एक्टिविता का कारण क्या है? चौवन नंबर सवाल, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, अस्थायी नाभिक हो जाएगा इसका, ठीक है। इसका क्या हो जाएगा? चौवन नंबर सवाल का अस्थायी नाभिक हो जाएगा। पचपन नंबर सवाल को देखिए, पचपन नंबर सवाल है, जिस यौगिक से आयोडोफॉर्म बना सकते हैं वह कौन सा है? आयोडोफॉर्म। पचपन नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एसीटोन से आपको आयोडोफॉर्म बनाया जा सकता है, ठीक है। चलिए हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर छप्पन देखिए, सवाल नंबर छप्पन है अस्थायी विलयन तंत्र है। तो छप्पन का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, अति संतृप्त विलयन। अस्थायी विलयन तंत्र कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। संतावन नंबर सवाल, एवोगाड्रो का नियम निकालने में उपयोगी है। संतावन का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका गैस की परमाणविकता, गैसों का अनुभार सभी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो एवोगाड्रो का नियम निकालने में आपका सभी है जो आपका उपयोगी है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर अंठावन को देखें, हमारे शरीर में ऊर्जा प्रदान करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा O2 से जुड़ा जुड़ता है? ऑक्सीजन से कौन जुड़ता है? सवाल नंबर अंठावन का जो करेक्ट आंसर होगा friends option number D, glucose है जो जुड़ता है। हमारे शरीर में ऊर्जा प्रदान करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा है जो ऑक्सीजन से जुड़ता है? तो ग्लूकोज है जो क्या है हमारा ऑक्सीजन से जुड़ता है, ठीक है। ग्लूकोज सबसे सरल क्या होता है? तो कार्बोहाइड्रेट भी कह सकते हैं, ठीक है। और यह जल में क्या होता है? घुलनशील होता है तथा इसका रासायनिक सूत्र मेरे ख्याल से आप लोग को पता होगा friends C six H twelve और ओ सिक्स होता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर उनसठ को देखें, निम्नांकित में से कौन एक स्वप्रतिरोधी बीमारी है? स्वप्रतिरोधी बीमारी कौन है? तो उनसठ का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, S C I D. S C I D है जो आपका स्वप्रतिरोधी बीमारी है। इसका अगर फुल फॉर्म देखें तो एस फोर क्या होता है फ्रेंड्स? तो एस फोर हो गया आपका, आपका सेवर हो गया, ठीक है, सेवरे हो गया। उसके बाद में बी में हो गया कंबाइंड, सी फोर क्या हो गया आपका कंबाइंड हो गया। उसके बाद में आई फोर हो गया अमी, अमीनियो, उसका डी फोर डिफिशियंसी होता है। तो इसका फुल फॉर्म यही होता है आपका, आपका फ्रेंड्स कि सर्वर कंबाइंड इम्यूनो डिफिशियंसी। तो यह ये जो कैसा रोग है तो ये आपका है जो स्वतः प्रतिरोधी बीमारी है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर साठ को देखें। सवाल नंबर साठ आपका है, स्तनियों में अंडोत्सर्ग होता है। स्तनी जो लोग है, स्तनी जो पाई है उसमें अंडोत्सर्ग होता है, किसके द्वारा होता है? बहुत अच्छा सवाल है, कौन सा हार्मोन का नाम दिया हुआ है फ्रेंड्स, आज गेस करें। साठ का करेक्ट आंसर होगा एफ एस एच एवं एल एच के द्वारा होता है, ठीक है। स्तनपाइयों में अंडोत्सर्ग का जो आपका क्या करा है, स्तनियों में अंडोत्सर्ग होता है वो किसके द्वारा होता है? तो एफ एस एच और एल एच के द्वारा होता है, ठीक है।
और इसको देखिए फ्रेंड्स, एक तरह से कह सकते हैं इसको, इसका फुल फॉर्म है आपका कि अष्टू स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहा जाता है, ठीक है। एफ एस एच को क्या कहा जाता है, स्टिमुलेटिंग हार्मोन। और आपका जो एल एच होता है ये होता है आपका, आपका ल्यूटिनाइज्ड हार्मोन होता है। ये है जो स्तनियों में जितने भी स्तनियों होते हैं उसमें अंडोत्सर्ग को प्रेरित करता है, ठीक है, ये हार्मोन है जो। तो क्वेश्चन यही था फ्रेंड्स कि स्तनियों में अंडोत्सर्ग होता है किसके द्वारा, तो एफ एस एच और एल एच के द्वारा होता है। इकसठ नंबर सवाल को देखिए कि वह परिघटना जिसमें स्वतंत्र अपव्यूहन नहीं होता है, ठीक है, वह परिघटना जिसमें स्वतंत्र अपव्यूहन नहीं होता है, तो इकसठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, इकसठ का बी हो जाएगा, ठीक है, सह लग्नता, ठीक है, वह परिघटना जिसमें स्वतंत्र अपव्यूहन नहीं होता है, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सहलग्नता हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। इनमें से कौन सा व्यसन मुक्ति के लिए उत्तम साधन साबित हुआ है? बासठ का जो करेक्ट आंसर है option number C, vitamin C, ठीक है। विटामिन सी का क्या कहते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड भी कहा जाता है फ्रेंड्स। तिरसठ नंबर सवाल को देखिए, पक्षियों के अंडों को इस नाम से भी जाना जाता है, क्या किस नाम से जाना जाता है? तिरसठ का, तिरसठ का हो जाएगा गोलार्ध पितकी भी कहा जाता है, ठीक है, गोलार्ध पितकी, जो पक्षियों के अंडे होते हैं उसे क्या कहा जाता है, तो याद रखिए गोलार्ध पितकी कहा जाता है, याद करिए क्या, गोलार्ध पितकी। चलिए सवाल नंबर चौंसठ को देखते हैं। सवाल नंबर चौंसठ आप लोग के सामने है फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन सा जंतु परिजीवी नहीं है, कौन सा जंतु है जो आपका परिजीवी नहीं है। चौंसठ का correct answer option number C होगा, समुद्री एनीमोन है जो आपका परिजीवी का उदाहरण नहीं है, ठीक है। बाकी आपका ये सब हो गया फ्रेंड्स, मच्छर, फीताकृमि, जोंक, ये सभी है जो परिजीवी के उदाहरण है, जबकि ये समुद्री एमिनोमोन है, एनीमोन है जो आपका परिजीवी नहीं है। पैंसठ नंबर सवाल को देखिए, कोशिका अंग जिसमें एक कोशिका में वायु श्वसन होता है वह है। पैंसठ का करेक्ट आंसर गेस करिए, ये माइटोकॉन्ड्रिया होगा, पहले ही बता चुका हूँ। कोशिका अंग जिसमें एक कोशिका में वायु श्वसन होता है, ठीक है, इसलिए आपको माइटोकॉन्ड्रिया का कोशिका, कोशिका का श्वसन स्थल भी कहा जाता है। कोशिका का श्वसन स्थल माइटोकॉन्ड्रिया कहा जाता है, यहीं पर है जो ऊर्जा गृह भी इसे कहा जाता है, ठीक है। श्वसन होता है तभी तो वहाँ पर आपका ऊर्जा निकलता है जो एटीपी, एटीपी के रूप में निकलता है। अब देखिए इसको प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहा जाता है, तो राइबोसोम को कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। कोशिका का प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहता है, तो राइबोसोम को याद रखिएगा। और यहाँ आपका कोशिका अंग जिसमें कोशिका वायु श्वसन होता है तो माइटोकॉन्ड्रिया होता है। चलिए सवाल नंबर छियासठ को देखिए। छियासठ नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से कौन प्रकाश संश्लेषण में इलेक्ट्रॉन परिवहन से संबंधित है। छियासठ का जो correct answer option number C लोहा। निम्नलिखित में से कौन प्रकाश संश्लेषण में इलेक्ट्रॉन परिवहन से संबंधित है, तो आपका लोहा है जो इससे संबंधित है। सड़सठ नंबर सवाल को देखें कि निम्नलिखित विद्वानों में कौन महाविस्फोट या बिग बैंग परिकल्पना के समर्थक थे, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी के बारे में फ्रेंड्स किसने बताया था, चलिए ये देखिए लूसेंट में मैं बता चुका हूँ। सड़सठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, गेस करिए।
तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। ये जो कि महाविस्फोटक या बिग बैंग थ्योरी है, इसकी परिकल्पना लिमाइत्रे, संडेज और हब्बल तीनों ने किया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ये जो बिग बैंग थ्योरी, इसी के अनुसार आज भी ब्रह्मांड का, यूनिवर्स का क्या होता है, प्रसार हो रहा है, उसी से संबंधित आपका बिग बैंग थ्योरी है। ये देखिए आपका लूसेंट में ज्योग्राफी में करवाया हूँ क्वेश्चन। अड़सठ नंबर सवाल को देखें, the march of mobile money निम्न में से किसके द्वारा रचित है? अड़सठ नंबर अच्छा सा पुस्तक है friends, the march of mobile money. अड़सठ का correct answer option number D होगा, सैम पित्रोदा एवं मेहुल देसाई के द्वारा। अड़सठ का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। उनहत्तर नंबर सवाल को देखें, निम्न में से किसे इस्पात का चौख चौखटा की संज्ञा दी गई है, ठीक है। स्टील फ्रेम किसे कहा जाता है, यानी कि निम्न में से किसे इस्पात का चौखट कह सकते हैं या चौखटा कहा जाता है। तो उनहत्तर का करेक्ट आंसर भारतीय नागरिक सेवा, ठीक है, भारतीय नागरिक सेवा आईसीएस को कहा जाता है। उनहत्तर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सत्तर नंबर सवाल को देखिए, और आपका उगादी, बिहू, गुड़ी पड़वा, पुथांडू, विशु और विशुआ संक्रांति, ये भारत के सभी त्यौहार की इवेंट का जश्न मनाते हैं, ठीक है। तो सत्तर का जो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जब नए साल की शुरुआत होती है तभी ये सब जश्न मनाए जाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। उगादी, बिहू, गुड़ी पड़वा, ठीक है, पुथांडू, विशु, ये सब जितना भी है जो विश्वास संक्रांति सभी नए साल की शुरुआत में मनाई जाती है। सत्तर का राइट आंसर डी हो गया। इकहत्तर नंबर सवाल को देखिए कि जनगणना 2011 के अनुसार केंद्र शासित प्रदेश का लिंगानुपात सबसे कम कहाँ था 2011 के अनुसार। इकहत्तर का राइट आंसर दमन और दीव में आपका कम था, ठीक है। 2011 के अनुसार से दमन और दीव के लिंगानुपात 2011 के अनुसार कम था फ्रेंड्स, कितना था, जो 618 था, जो कि आपका भारत में सबसे कम है, याद रखिएगा। चार्ल्स विलिंगसन का भगवत गीता का अंग्रेजी संस्करण पहले किस वर्ष में प्रकाशित हुआ था? बहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी। ये भी याद रखिएगा कि जो आपका गीता है का है जो अंग्रेजी संस्करण किसने किया था, तो चार्ल्स विलियमसन ने किया था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका पहला संस्करण सत्रह सौ पचासी ईस्वी में आया था, ठीक है। चलिए तिहत्तर नंबर सवाल को देखिए, नाइचो किस देश की गुप्तचर संस्था है? नाइचो, तिहत्तर का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, जापान का हो जाएगा, ठीक है। तिहत्तर का correct answer option number C होगा। चौहत्तर नंबर सवाल देखिए, मगध की राजधानी कौन सी थी? चलिए तो बता सकते हैं फ्रेंड्स चौहत्तर का गिरी आपका गिरिब्रज यानी राजगिरी, ऑप्शन नंबर सी। सैंधव सभ्यता का महा महान स्नानघर कहाँ से प्राप्त हुआ था? ये भी आप लोग बता सकते हैं, बहुत बार बता चुका हूँ। कहाँ से प्राप्त हुआ था पचहत्तर का गेस करिए, तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था पचहत्तर का ये। छिहत्तर नंबर सवाल को देखिए, शिवाजी ने किस वर्ष छत्रपति का उपाधि धारण किया था? छिहत्तर का करेक्ट आंसर होगा सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। संता सतहत्तर नंबर अठारह सौ संतावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड, सभी आ गया होगा फ्रेंड्स, लॉर्ड कौन? Lord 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 Canning, option number C सतहत्तर का करेक्ट आंसर होगा। इसी के शासनकाल में जो अठारह का संतावन का सिपाही विद्रोह हुआ था, तो सतहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
अठहत्तर नंबर सवाल है कि भारत का पहला समाचार पत्र कौन था? चलिए इसका जवाब दें, अठहत्तर का क्या होगा? तो इसका जो पहला हो जाएगा आपका द बंगाल गजट हो जाएगा। द बंगाल गजट है जो भारत का पहला समाचार पत्र था और ये आपका अंग्रेजी भाषा में था फ्रेंड्स, ठीक है। जेम्स आंगस्टन हिक्की के द्वारा ये आपका संपादित किया गया था द बंगाल गजट। ये भारत का पहला समाचार पत्र था द बंगाल गजट, और किसका था? तो अंग्रेजी में था ये, ठीक है, याद रखिएगा। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके किसने की थी? ठीक है, तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने? स्वामी विवेकानंद, मेरे ख्याल से सभी को पता होगा। 79 का right answer option number B हो जाएगा। अब कब किए थे भी याद रखिएगा, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में, ठीक है, अठारह सौ संतानवे ईस्वी में किए थे, ये डेट इंपॉर्टेंट है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने, जिनका बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था, उन्होंने आपका अठारह सौ संतानवे में रामकृष्ण, रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। चलिए अगला सवाल अस्सी नंबर सवाल को देखते हैं। फिर अस्सी नंबर सवाल, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित प्रथम घटना क्या थी? अस्सी का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना था, ये आपका प्रथम घटना थी, ठीक है। और देखिए अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ एग्जैक्टली शुरू हुआ था कब? तो दस मई से हुआ था फ्रेंड्स, दस मई अठारह सौ सत्तावन को, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगला सवाल आपका है कि शुद्ध द्वैतवाद का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये भी पहले बहुत बार पढ़ा चुका हूँ, चलिए गेस करिए क्या होगा इक्यासी नंबर सवाल का। तो ये इसका हो जाएगा फ्रेंड्स शुद्ध शुद्ध द्वैतवाद, तो वल्लभाचार्य होगा, option number B correct answer है। भारत के अक्षांशीय विस्तार में लगभग कितनी डिग्री का अंतर है? ठीक है, भारत के अक्षांशीय विस्तार में कितना डिग्री का अंतर है? तो ये आपका लगभग तीस डिग्री का अंतर है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा बिरासी का बी। तिरासी नंबर निम्न निम्नांकित में से किसका जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? जनसंख्या घनत्व सबसे कम किसका? चलिए बताया हुआ क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका, तो अरुणाचल प्रदेश का है जो क्या है, जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। चौरासी, भोपाल गैस त्रासदी कब हुआ था? जहाँ पर कौन सा गैस रिसाव हुआ था फ्रेंड? मिथाइल आइसोसाइनेट, जिसको क्या कहते हैं हम लोग, मिक भी कहते हैं, ठीक है, इसी का आपका रिसाव हुआ था। कब हुआ था ये त्रासदी? तो सत्रह सौ उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी, जो जो बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए सही है फ्रेंड्स। भोपाल गैस त्रासदी याद रखिए उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। और कौन सा गैस का रिसाव हुआ था ये भी मैंने अभी बताया था, उसको मिक फ्रेंड्स, जिसे क्या कहते हैं, मिथाइल आइसोसाइनाइट कहते हैं, याद रखिएगा। पचासी नंबर सवाल को देखते हैं कि भारत में कॉफ़ी का अधिकतम उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? क से कॉफ़ी और क से क्या होता है फ्रेंड्स? कर्नाटक ना, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, पचासी का सी। छियासी नंबर सवाल को देखिए, वायुमंडल में उपस्थित कौन सी गैसें पराबैंगनी किरण को अवशोषित करते हैं? तो सभी को पता है फ्रेंड्स ओ थ्री, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ओजोन गैस कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा ओ थ्री। चलिए सवाल नंबर सतासी को देखते हैं। सवाल नंबर सतासी है, माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाली पहली महिला कौन थी? तो सभी को पता होगा फ्रेंड्स इसका जवाब Junko Tabei, option number B इसका करेक्ट आंसर। माउंट एवरेस्ट पर पहुंचने वाली पहली महिला जुक्को तोबोई थी, ठीक है।
अगर पूछे कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की प्रथम महिला कौन है तो बछेंद्री पाल हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अगला सवाल को देखते हैं। भारत में अधिकतम कृषि योग्य घेरने वाली फसल क्या है? सबसे ज़्यादा भारत में क्या होता है? चलिए आप लोग गेस कर लिए होंगे। अठासी का सबसे ज़्यादा चावल होता है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। नवासी नंबर, पर्यावरण प्रदूषण को किसके द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है? इसका तो सभी होना चाहिए फ्रेंड्स मेरे ख्याल से। आप लोग देखिए, पढ़िए, परमाणु विस्फोट रोककर, विद्युत वाहन निर्मित कर कर करके, गंदे पानी को उपचार करके, तो क्या इसका तो सही आंसर हो जाएगा ना 89 का ऑप्शन नंबर डी। सभी उपाय है जो आपको पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए किया जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका पर्यावरण प्रदूषण से एक से दो सवाल आपका कोई भी एग्जाम हो उसमें आता है, तो इस पर विशेष ध्यान दीजिएगा। चलिए नब्बे नंबर सवाल, भारत सरकार ने भारत रत्न तथा पद्मश्री की उपाधियां संविधान के किस अनुच्छेद के अंदर अंतर्गत प्रारंभ किया? अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, ठीक है। भारत रत्न जो आपका भारत का सर्वोच्च सम्मान है, तो ये सब है जो किस अनुच्छेद के तहत शुरू किया गया है? नब्बे का करेक्ट आंसर अनुच्छेद अठारह के तहत, तहत option number B correct answer होगा। इक्यानवे नंबर सवाल देखिए फ्रेंड्स, राष्ट्रपति को कौन सा सलाह एवं मंत्रणा देता है? चलिए राष्ट्रपति को कौन देगा सलाह मंत्रणा? चलिए गेस करिए इक्यानवे का, इक्यानवे का हो जाएगा आपका संघीय मंत्रिपरिषद देता है। राष्ट्रपति को सलाह और मंत्रणा कौन देता है? संघीय मंत्रिपरिषद। बानवे नंबर सवाल, भारत में लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी निर्धारित की गई है? अधिकतम संख्या निर्धारित की गई है कितनी, जो आपको बताना है। अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, इसको गेस करिए राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। भारत में लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन, ठीक है, पाँच सौ बावन निर्धारित की गई है, ठीक है, याद रखिएगा। तो अगला इसका right answer option number D हो जाएगा। अधिकतम संख्या का रहा है फ्रेंड्स, ना कि अभी कितना है, ठीक है, अभी कितना है तो आप लोग को पता है कितना है जो, लेकिन यहाँ क्वेश्चन कर रहा है कि संख्या, अधिकतम संख्या कितनी, यानी इतना हो सकता है। मान लिया अभी 545 है तो ये तो आपका इतना इससे कम है, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। अधिकतम है जो पाँच सौ बावन हो सकता है, तिरपन नहीं हो सकता है। तो ये सवाल ध्यान से याद रखिएगा। भारत में लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो जा, कितनी निर्धारित है। कभी कभी पूछ देगा कि वर्तमान में कितना है, ठीक है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। तो अधिकतम पाँच सौ बावन ही हो सकता है। तिरानवे नंबर सवाल को देखिए, तिरानवे नंबर सवाल आपका है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है, ठीक है, बिल्कुल सही है। किस संविधान संशोधन इसे लाया गया है? चलिए तो इसका तो पता है फ्रेंड्स कि मौलिक कर्तव्यों को लाया गया है कौन सा संविधान। इसके पहले आपका मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य नहीं था, मूल अधिकार था सात, लेकिन मूल कर्तव्य नहीं था। तो तिरानवे का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, गेस करिए, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ना। तो मूल संविधान में मौलिक कर्तव्यों शामिल नहीं था फ्रेंड्स, लेकिन बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया, ये याद रखिएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। चौरानवे नंबर सवाल को देखिए, भारत में कब पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था? सबसे पहले बार आपातकाल की घोषणा कब किया गया था? चौरानवे नंबर सवाल का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में किया गया था। उस समय क्या भारत और चीन में युद्ध हुआ था प्रथम बार, उसी समय आपका आपातकाल की घोषणा किया गया था उन्नीस सौ बासठ में। द्वितीय बार है जो उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था फ्रेंड्स, ठीक है, ये भी याद रखिए द्वितीय बार कितना उन्नीस सौ इकहत्तर में जब भारत और पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ था, ठीक है। उसके बाद तृतीय बार कब किया गया था फ्रेंड्स, तो ये उन्नीस सौ पचहत्तर में किया गया था। उन्नीस सौ पचहत्तर में तीन बार अभी तक किया गया है ना, तो कितने किया गया था कि उन्नीस सौ पचहत्तर में आंतरिक अशांति के नाम पर ही आपातकाल को लागू किया गया। तो प्रथम बार उन्नीस सौ बासठ में, दूसरा बार आपका हो गया उन्नीस सौ इकहत्तर में आपातकाल, और तीसरा तीसरा बार उन्नीस सौ पचहत्तर में। सभी याद रखिएगा। पंचानवे नंबर सवाल, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार हैं, मूल संविधान के हिस्से थे, चौथे संविधान संसद जोड़े गए, संसद द्वारा ये उन्नीस सौ बावन में जोड़ा गया, बयालीसवें संसद जोड़े गए। तो मूल अधिकार का रहा था, अभी मैंने बता चुका इसका आंसर कि जो मूल अधिकार है फ्रेंड्स ये मूल संविधान के हिस्से थे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। पहले कितना था, सात था, लेकिन अभी कितना हो गया, छः। संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। छियानवे नंबर सवाल को देखिए, किसने कहा न्याय वह गुण है जो राज्य में निवास करता है? अच्छा सवाल है फ्रेंड्स। छियानवे का करेक्ट आंसर जोवेट ने कहा था, ठीक है, जोवेट ने कहा था कि न्याय वह गुण है जो राज्य में निवास करता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर। संतानवे, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना लागू हुई, कब हुई? संतानवे का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए सितंबर 2001 में। संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना लागू कब हुई? तो सितंबर 2001 में लागू हुई। अब अंठानवे नंबर सवाल को देखिए कि देश में हरित क्रांति के लिए उत्तरदायी है, देश में हरित क्रांति के लिए उत्तरदायी कौन सा है? तो 98 का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उत्तम किस्म के अधिक उपज देने वाले बीज, ये भी सही है, आपका आधुनिक तकनीक भी सही है, और रासायनिक उर्वरक भी, ये भी आपका सही है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए, तो ये देखिए आपका हो गया फ्रेंड्स संतानवे नंबर सवाल पुनः देख ले, बहुत इंपॉर्टेंट। संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना लागू कब हुई थी? तो इसका मैंने बताया संतानवे का फ्रेंड्स कितना, सितंबर 2001 में ना, तो सितंबर 2001 में योजना लागू हुई थी संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना। उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थे फ्रेंड्स? तो अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा लागू किया गया था। तो याद रखिएगा अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा लागू किया गया था संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना कब, सितंबर 2001 में। और अभी हमने अंठानवे देखा फ्रेंड्स कि देश में हरित क्रांति के लिए उत्तरदायी कौन है, तो सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा अंठानवे का डी। निन्यानवे ने किस राज्य में पक्षियों को बचाने के लिए पक्षियों को बचाने के लिए करुणा अभियान चलाया गया है? ये भी अच्छा सवाल है फ्रेंड्स। अब देखिए दो सवाल बनता है, करुणा अभियान किससे संबंधित है? तो पक्षियों को बचाने के लिए है, और कहाँ चला गया? तो गुजरात में। सौ नंबर सवाल, किस राज्य ने स्वच्छ बिंदु सागर पहल शुरू की है? सौ का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी। ये आपका गुजरात राज्य है जो स्वच्छ बिंदु सागर पहल शुरू की है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सौ प्रश्न थे फ्रेंड्स। मेरी तबीयत बहुत अच्छी नहीं थी इसलिए दो दिन वीडियो में नहीं आपको बता पाया फ्रेंड्स। अभी भी थोड़ा सा परेशानी हो रही है, ठीक है। क्या कि फ्रेंड्स कि बाहर मैं गया था और ठंडी ठंडी फ्रिज से पानी पीने से इस तरह से तबीयत सडनली ख़राब हो गई थी, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।